Assalamu alaikum students, today we are starting our chapter number 4, rounding off. Rounding means changing a number to another number that is close to in the value. It is easier to work with a remember with rounding off. Rounding off के अंदर जए हमनों क्या करेंगे कि इसके अंदर जए में number change करना होता है? Number change करना होता है इस number के करीब. जिसे हमारे पास अगर जो number के बहुत करीब होता है तो हमारे वो number जो है वो निखते हैं. Remember रखने के लिए कि हाँ, ये वाला जो number है ये इस value, इस category का है. Like के अगर हमारे पास 11 निखा हुआ है तो ये किस number के ज्यादा करीब है? Like के 20 के करीब है या फिर 10 के करीब है. ठीक, तो 1 से लेकर 4 तक जो values आती है, 10 के nearest, तो वो हमारा backward की तरफ जाएगा. Like के अगर हमारे पास एक number है, 11 तो वो 1 आ रहा है, वो किसके ज्यादा करीब है? 11, जो है वो 10 के ज्यादा करीब है या फिर 20 के करीब है. तो मैंने आप लोगों को बताए कि अगर 1 से 4 तक numbers होंगे, तो वो numbers जो हमारे 10 की तरफ जाएगे. ठीक, और अगर यही number हमारा पास 11 की जगा 15, 16, 17, 18 या 19 होता, तो यह हमारा forward की तरफ जाता, कि यह nearest किसके है? 20 के nearest है. ठीक, तो इसी तरह यहां पर आप लोगों के पास है, rounding to nearest 10, nearest 10 जो है, वो हमारे पास यहां पर full एक example दी हुए है, कि यहां हमारे पास the digit at unit place decide whether to round up or down the number to nearest 10. हम लोगों को यहां पर यह बताया जा रहा है, कि यहां पर हमें कहां जाना है, कि वो बहुत असानी से round off हो जाए, nearest 10 के. Numbers that end on digit from 1 to 4 are rounding down to nearest 10. जो हमारे पास 1 से 2 तक है वही, तो वो 10 की तरफ move on होंगे. और number that end on digit 5 to 9 are rounding up to nearest 10, मतलब के. अब जो हमारे पास यहां पर example दी हुए है, कि 83 एक जगा nearest to 83 है, तो वो nearest to 80 होगा. और second में दिया हुआ है, कि अगर 5 to 9 numbers होंगे, तो वो हमारा upward जाएगा. तो 87 से वो किस की तरफ खेचा चला जाएगा? 90 की तरफ. अब हमारा बस निचे पास एक exercise है, rounding up of the numbers to nearest 10. nearest 10 की तरफ हमने जाना है, आप देखें, यहां पर 516 है, तो 16 nearest किस के है? 5, 20 के, ठीक, क्यूंके 16 जो है, वो 20 के ज्यादा करीब है, बमकाबल 10 के, ठीक. इसी तरह अब number 2, 276, अब 76 आ रहा है, 6 है, means 5 से 9 तक की category है, तो वो हमारा फिर से upward की तरफ जा रहा है, तो वो हमारा 76 की जगा 280 हो जाएगा. और इसी तरह 370 है, 371 है, यह हमारा 1 से 4 की category है, तो फिर हम लोग इसमें downward की तरह हो जाएगे, ठीक. तो यह हमारा हो जाएगा 370 है, और फिर next है, 345, तो यह हमारा upward की तरह हो जाएगा, rounded to up. ठीक, तो यह हमारा हो जाएगा 250. इसे तरह आप 100 भी है, तो 100 हमारा है 268, तो यह 65 जो है, यह हमारा upward की तरह जाएगा, क्योंकि 6 आ रहा है, वही वाला ही सब होगा, 65 है, 6 आ रहा है, upward की तरह जाएगा, round up हो जाएगा, तो फिर हमारे पास हो जाएगा 300, ठीक. और 390 है, यह भी हमारा up, down, rounding जो है, वह up होगा, 16, 1000 भी इसी तरह ही होगा, 100, और जो हमारी नीचे exercise है, वह combine है, 100 भी है, 10 भी और 1000 भी, okay, thank you.